जय हिंद दोस्तों, एक और नए शानदार दिन में आपका स्वागत है। जी हाँ, एक और बेहतरीन वीडियो लेकर के आपके समक्ष हम प्रस्तुत हो गए हैं दोस्तों। और दोस्तों, कभी आपने सुना है कि काशी के घाटों पे हेलीकॉप्टर की लैंडिंग हुई हो? नहीं। तो बेशक मुझे भी यकीन नहीं हो रहा था कि काशी के घाटों पे हेलीकॉप्टर की लैंडिंग हो सकती है। तो चलिए आप और हम दोनों लोग साथ में मिल कर के देखते हैं कि क्या वाकई में काशी के घाट पे हेलीकॉप्टर की लैंडिंग की सुविधा बनाई जा रही है। यकीन नहीं हो रहा तो मेरे साथ बने रहे दोस्तों, और मेरे साथ साथ आप भी चलिए जानते हैं इस रहस्य को। तो दोस्तों, वीडियो में आप देख रहे होंगे कि ये मेरे सामने है Namo Ghat, जो कि पूरी तरीके से बन गया है और ये एक अच्छा खासा मॉडर्न टूरिस्ट प्लेस है आज के समय में। और ठीक इसी से सटा हुआ ये देखिए, ये Namo Ghat Phase 2 यहाँ से बनना स्टार्ट हो गया है और पूरा आगे तक ये आदि केशव घाट तक हो करके जाता है। तो घाट ये काफ़ी तेज़ी से बन रहा है। देखिए, ये लोगों के बैठने के लिए I think कुछ चौतरे जैसा है और काफ़ी मजबूती और के साथ ये पूरा घाट बन रहा है। तो दोस्तों, इस समय हम लोग मौजूद हैं Namo Ghat के बगल में बन रहा है Namo Ghat Phase 2, जो कि काफ़ी विशाल का काफ़ी शानदार घाट ये बन रहा है। और दोस्तों, ये Namo Ghat से भी मॉडर्न घाट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी सुविधाएं और नई नई चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो मैं इसी घाट की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको हम चलिए बताते हैं कि एक मूर्ति विसर्जन के लिए कुंड भी बनाया जा रहा है, जो कि पूरा परमानेंट कुंड यहाँ पे बन रहा है। और उसके अलावा यहाँ पे हेलीकॉप्टर लैंडिंग की सुविधा भी बनाई जा रही है। हाँ जी, हेलीकॉप्टर लैंडिंग की। तो काशी में दोस्तों ऐसा पहली बार हो रहा है कि घाट पे ऑफिशियल हेलीकॉप्टर लैंड करेगा। चलिए मेरे साथ साथ आप भी इस पूरे शानदार घाट का आनंद लीजिए और पूरा मैं आपको अपडेट देता रहूँगा अपने वीडियो के माध्यम से।
दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी भी काम घाट पे लगा हुआ है, लोग काम अपना अपना काम कर रहे हैं। और आप यहाँ से खड़े होकर के देखेंगे तो पूरा दूर दूर तक पूरा आपको घाट की लंबाई ही देखने को मिलेगी। सामने पूरा आदि केशव घाट है और इसी के घाट के बगल में बसंता कॉलेज आपको देखने को मिलेगा। तो ये पूरा काफ़ी अच्छे से पूरा घाट बिल्ट हो रहा है। और हम आपको दिखाएं तो देखिए ये मेरे पीछे जो आप कुंड देख रहे होंगे, ये परमानेंट सीमेंट और ईंट से देखिए बनाया गया, बन रहा है अभी। ये मूर्ति विसर्जन कुंड है। देखिए लगभग इसका काम पूरा बन के तैयार हो गया है। और दोस्तों बहुत तेज़ी के साथ पूरा घाट को बनाने का काम चल रहा है अभी। और मेरे ख्याल से मैंने पूरे Banaras के सारे घाट को मैंने एक्सप्लोर किया हुआ है और ये जो घाट Phase 2 बन रहा है ये सारे घाटों से काफ़ी सुंदर तो है ही, और ये इसकी ऊंचाई भी सारे घाटों के सभी घाटों के अपेक्षा काफ़ी ऊंचा है। तो यहाँ से पूरे गंगा जी का दृश्य आपको बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलेगा। दोस्तों मेरे पीछे जो आप ये कुछ कमरों का ब्लॉक बनता हुआ देख रहे हैं, ये एक आने वाले समय में गेस्ट हाउस बनेगा। I think ये मेहमानों के लिए होगा, जो मेहमान दूर से आ रहे हैं और उन सब के सेवा में इस गेस्ट हाउस को काम में लिया जाएगा। दोस्तों घाट पूरा बनने का प्रोसेस काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और भैया लोग देखिए भी वायर खींचने का काम कर रहे हैं।
दोस्तों मेरे पीछे जो आप देख रहे होंगे कि ये ऊंचे ऊंचे जंगल जैसे पूरा एरिया है, मिट्टी है, सभी को काट करके और देख रहे हैं ऐसा पूरे बड़े बड़े पत्थर यहाँ पे लाए गए हैं जिसके द्वारा के घाटों को बनाया जा रहा है। और देखिए ये मेरे वहाँ पे एक rajghat बसंत स्कूल का बोर्ड भी आपको देखने को मिल जाएगा। और ये दोस्तों वाकई में मानिए काफ़ी बड़ा और बेहद ही शानदार ये पूरा घाट बनने को है। और करीबन 2024 में ये पूरा घाट आपको बन करके तैयार मिल जाएगा, ऐसी संभावना जताई जा रही है। और दोस्तों अभी से इस पूरे घाट पे लोग घूमने के लिए आना शुरू कर दिए हैं। हालांकि अभी पूरा कंस्ट्रक्शन में पूरा घाट चल रहा है। और ऐसे देखिए पूरा लग रहा है कि हम लोग इस जंगल पहाड़ी इलाके में हम लोग आ गए हैं। दोस्तों इस फेज़ 2 में घाट को एक्सप्लोर करते हुए हम लोग आगे आ चुके हैं और आदिकेशव घाट पास में ही है। और अभी आपको घाट का अपडेट बताएं, देखिए यहाँ पे पत्थर की तो पूरा तराश करके डिज़ाइन बनाया जा रहा है जो कि घाट की सुंदरता में चार चांद लगाएंगे। दोस्तों इस घाट पे टोटल 2 हेलीपैड आपको देखने को मिलेंगे। एक हेलीपैड तो अभी देखिए ये मेरे पीछे आप देख रहे होंगे, ये अभी बन रहा है, और एक हेलीपैड इसके आगे है जो कि वो भी बनने के प्रोसेस में है, लेकिन लगभग बन करके तैयार हो गया है। तो 2 हेलीकॉप्टर अभी मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं, वो हेलीकॉप्टर यहाँ पे घाट पर उतरेंगे। और ये घाट बनने का प्रस्ताव पारित नहीं हुआ था, लेकिन इसको भी परमिशन मिल गई है, ऐसा यहाँ के लोकल लोगों ने बताया जो इस घाट को बनवा रहे हैं। तो देखिए काफ़ी लंबा चौड़ा है और आने वाले समय में जब ये बनकर तैयार होगा तो क्या ही कहने हैं दोस्तों, तो बहुत बेहतरीन लग रहा है। और पूरा काम एकदम ज़ोरों शोरों से घाट को बनाने में लगा हुआ है। दोस्तों ये देखिए ये है हेलीपैड, काफ़ी बड़े सर्कल में ये हेलीपैड बनाया जाता है और यहीं पे हेलीकॉप्टर उतरेगा।
दोस्तों एक हेलीपैड मैंने आपको उधर दिखाया था और दूसरा हेलीपैड देखिए यहाँ पे बनने वाला है, जो ये घाट का अभी आखिरी हिस्सा है। यहाँ पे अभी तक यहीं तक का ऑर्डर बनाने को मिला हुआ है। देखिए दूसरा हेलीपैड यहाँ पे बनेगा। अभी ये सिर्फ इसका पूरा ढांचा तैयार किया गया है और जल्द ही यहाँ पूरा हाथ लगाया जाएगा और एक मस्त हेलीपैड आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए अभी तक हम लोग ये आखिरी छोर पे हैं इस घाट के, और यहाँ से देखिए, यहाँ से पूरा आपको कितनी गहरान देखने को मिल रही होगी। और ये भी घाट यहाँ तक जब कंप्लीट हो जाएगा तो इसके आगे हाथ लगाया जाएगा। तो देख रहे हैं आप कि कितनी ऊंचाई पे हम लोग हैं। गंगा जी काफ़ी नीचे हैं और इतनी ऊंचाई पे ये घाट बना हुआ है। तो दोस्तों ये Banaras के सभी घाटों में से सबसे ऊपरी घाट मुझे देखने को लग रहा है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हुए हम लोग चल रहे हैं आदि केशव घाट तक और फेज़ 2 घाट को एक्सप्लोर करते करते हम आपको आदि केशव घाट का भी दर्शन करवा देते हैं, क्योंकि थोड़ी ही दूरी पे आदि केशव घाट है और ये घाट भी जल्द ही पूरा बनने वाला है। तो भैया जी Namo Ghat से पैदल चलते चलते हम लोग आ पहुँचे हैं आदि केशव घाट तक। हमारे पीछे देख रहे होंगे ये आदि केशव घाट का बोर्ड लगा है और उसके ऊपर महादेव का मंदिर है। तो दोस्तों पूरा Namo Ghat Phase 2 को हम लोगों ने बहुत अच्छे से एक्सप्लोर किया। Namo Ghat से लेकर के पूरा आदि केशव घाट तक मैंने आपको पूरा ये व्यू दिखाया। और दोस्त अभी तक देख रहे होंगे कि मेरे पीछे जेसीबी लगी खड़ी है और इस घाट को पूरा मिट्टी से पाटने का काम कर रही है ताकि और ऊंचाई पे ये घाट बनाया जा सके।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, इस वीडियो को विराम देते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमें सपोर्ट करने के लिए, हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए दोस्तों। अब बेल आइकन को भी दबाना न भूलें, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आप तक सीधे पहुंच जाएगा। चलिए, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सपोर्ट करते रहिए दोस्तों। तो जहाँ रहे मस्त रहें, धूम मचाते रहें और मिलते हैं आपसे किसी नए शानदार ब्लॉग में। तब तक मस्त रहिए, महादेव का नाम लेते रहिए। हर हर महादेव।